दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जॉन मिल्टन की Paradise Lost की बुक वन को, जिसको मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूं, लेकिन उस वीडियो में मैंने ज्यादा डिटेल्स नहीं डाली थी। इस वीडियो में मैंने बहुत सारी डिटेल्स डाली है और बहुत सारे एनिमेशन का यूज किया है। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
जैसे इस किताब के पन्ने खुलते हैं, मैं शुरुआती लाइनों पर जूम करता हूं। मिल्टन शुरुआत करते हैं अपने सब्जेक्ट मेंस फर्स्ट डिसोबीडियंस से। मेंस फर्स्ट डिसोबीडियंस यानी पहला ऐसा मौका जब इंसान ने भगवान की बात को डिसोबे किया, और अब इसका अंजाम होगा बहुत बुरा। पहली लाइन में वो बोलते हैं कि उन्होंने वो फ्रूट खा लिया, फ्रूट ऑफ नॉलेज जो उन्हें खाना मना था। वो फ्रूट फॉरबिडन ट्री पर लगा हुआ था। फॉरबिडन ट्री मतलब ऐसा पेड़ जिस पर जो फल लगे हुए थे उन्हें तोड़कर खाना सख्त मना था। अब ये कौन सा पेड़ है हमें पता नहीं, और ये कौन सा फ्रूट है हमें पता नहीं। बनाना है, एप्पल है, मैंगो है, कुछ पता नहीं। बस एक फ्रूट ऑफ नॉलेज है जिसे खाना मना है। उस फ्रूट को एडम और ईव खाएंगे। पहले ईव खाएगी फिर एडम खाएगा, और जिसे खाने के बाद दुनिया में डेथ और सफरिंग आ जाएंगे। अब मैं थोड़ा सा किताब से हट के आपको बताने की कोशिश करता हूं कि एक फ्रूट खाने से दुनिया में सफरिंग्स कैसे आ जाएंगी। देखो दोस्तों, ये आम फ्रूट नहीं था। अब मैं आम की बात नहीं कर रहा हूं। ये कोई ऐसा फ्रूट नहीं था जो बहुत ही कॉमन हो। ये फ्रूट ऑफ नॉलेज था। यानी ऐसा कहा जा सकता है कि शायद इस फ्रूट को खाने से पहले इंसानों की बुद्धि उतनी ही थी या इंसानों में समझ उतनी ही थी जितनी बाकी जानवरों में थी। यानी इसे खाने से पहले इंसान की थिंकिंग पावर या फिर सोचने की शक्ति इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं थी। फिर इस फ्रूट को खाने के बाद में इंसान में समझ आ गई, वो पाप करने लगा, इसको खाने के बाद में दूसरे इंसान का शोषण करने लगा और दुनिया में डेथ और सफरिंग्स आ गई। हम एक अंदाज़ा लगाते हैं कि इंसान अगर वो फ्रूट नहीं खाता, फ्रूट ऑफ नॉलेज, तो शायद दुनिया में इतनी डेथ और सफरिंग नहीं होती और इंसान की बुद्धि उतनी ही डेवलप होती जितनी बाकी जानवरों की है। तो इस बुक का कहना है कि आगे इस दुनिया में दुख और दर्द, डेथ और सफरिंग आ जाएंगे और वन ग्रेटर मैन, यहाँ पे वन ग्रेटर मैन को मार्क कर लो, आएगा। शायद यहाँ पर जीसस की बात की जा रही है जो पूरी ह्यूमैनिटी के लिए सेक्रीफाइस करेंगे। क्रिश्चियन हिस्ट्री बताने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर मिल्टन। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गया इस किताब का इंट्रो कि ऐसा सब कुछ होने वाला है इस किताब में, तो रेडी हो जाओ। अब मिल्टन याद करते हैं एक देवी को। आगे बढ़ते हैं और मिल्टन याद करते हैं एक देवी को। इंग्लिश में बोला जाता है म्यूज। एक म्यूज को याद करते हैं, उस म्यूज का नाम है यूरेनिया। अब ये यूरेनिया कौन है? यूरेनिया ग्रीक माइथोलॉजी में एक एस्ट्रोनॉमी की देवी है। एस्ट्रोनॉमी मतलब तारे सितारे, ज्योतिष विज्ञान जो होता है उसकी देवी है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि ये म्यूज कैसे मिल्टन की मदद करेगी Paradise Lost को लिखने में, Paradise Lost को एक ग्रेट एपिक बनाने में। तो मिल्टन यहाँ पर खुद क्लियर करते हैं, कहते हैं कि यूरेनिया वो म्यूज नहीं है जिसने बाइबल लिखने वालों की, खास करके जेनेसिस, जहां से ये Paradise Lost का मटेरियल उठाया गया है, बाइबल के अंदर ही एक पार्ट है जेनेसिस, वो लोग जब जेनेसिस को लिख रहे थे तो उन लोगों को जिन म्यूज ने, जिन देवियों ने इंस्पायर किया था, ये वो देवी नहीं है यूरेनिया, ये दूसरी देवी है। लेकिन वो एक बात और क्लियर करते हैं कि ये उन देवियों से भी पावरफुल देवी है, ये बहुत पावरफुल म्यूज है और इसकी मदद से मिल्टन वाकई कोई ग्रेट वर्क लिखने वाले हैं, ग्रेट एपिक लिखने वाले हैं। अब सीन चेंज, मिल्टन हमें मिलवाते हैं इस कहानी के असली हीरो से। वैसे तो ये विलन है, लेकिन इसको मिल्टन ने बिल्कुल हीरो की तरह प्रेजेंट किया है। मिल्टन हमें मिलवाते हैं कहानी के असली हीरो से, सैटन से। पहला डिसोबीडियंस तो इसने किया था गॉड के खिलाफ। ये शुरू से हेल में नहीं रहता था, यानी अभी ये हेल में रह रहा है अपने साथियों के साथ में, लेकिन ये शुरू से हेल में नहीं रहता था। पहले ये भी एक एंजल था और हेवन में ही रहता था। इसने कुछ एंजल्स के साथ मिलकर पैराडाइज में गॉड के खिलाफ ही जंग छेड़ दी। यानी गॉड जिन्होंने हेवन को बनाया, जिसमें ये लोग रह रहे थे, तो गॉड के खिलाफ ही इसने अपने साथियों के साथ मिलकर जंग छेड़ दी और हेवन में सिविल वॉर हो गया इन लोगों की वजह से। गॉड ने सैटन को हरा दिया और सैटन की आर्मी को भी हरा दिया। इसके बाद सैटन और उसके साथियों को उठाकर हेवन से बाहर फेंक दिया गया। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट बात जो आपको हर कोई नहीं बताएगा, मैं बताता हूं। जब गॉड ने सैटन और उसके साथियों को उठाकर हेवन से बाहर फेंका था ना, तब वो एक गहरे गड्ढे में गिर गए थे। एक वर्ड ठीक रहेगा इसके लिए, एक वर्ड यूज करता हूं, एबिस। एबिस। नौ दिनों तक ये और उसके साथी उस गहरे गड्ढे में गिरते चले गए। नौ दिनों तक ये पहुंचे ही नहीं नीचे, और फिर जाकर गिरे हेल में। हेल किसने बनाया था? मैंने लास्ट वीडियो में मिस्टेक कर दी थी कि इसी ने हेल बनाया था। एक्चुअली हेल भी गॉड ने ही बनाया था फॉलन एंजल्स को उसमें डालने के लिए, ठीक है ना। तो ये लोग जाकर हेल में गिरे। अब हेल में गिरने के बाद में नौ दिनों तक इन्हें होश नहीं आया। नौ दिनों तक ये गिरते रहे, गिरने के बाद में नौ दिनों तक और इन्हें होश नहीं आया। तो ये सैटन का डिस्क्रिप्शन हमको देखने को मिलता है। अब सीन चेंज, सैटन सो रहा है। कहानी की शुरुआत होती है सैटन से। सैटन सो रहा है, कहां सो रहा है? अ लेक ऑफ फायर, यानी एक झील जिसमें लावा है, आग जल रही है, यानी आग की जलती हुई झील पर ये लेटा हुआ है पीठ के बल। And that lake is totally dark. और उसी के पास में है उसका एक साथी बियाल्जिबब। दोस्तों बियाल्जिबब जो है सैटन का सेकंड इन कमांड है, यानी सबसे खास आदमी मान लो। सैटन के बाद में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई है तो वो है बियाल्जिबब। अब ये दोनों लेटे हुए हैं एक आग से जलती हुई झील में पीठ के बल, और दोनों में कोई भी बात नहीं हो रही है, एकदम साइलेंस है, साइलेंस। आखिर सैटन बोलता है और इस साइलेंस को तोड़ता है। एक्चुअली सैटन दुखी है कि हम सब की क्या दशा हो गई है, क्या होते थे हम सब, और क्या हो गए। इस चीज़ से उसका दुख साफ देखने को मिलता है कि हेवन से निकाले जाने का बहुत ठेस लगी है उसके दिल को। वो कहता है कि क्या होते थे हम सब और क्या हो गए। हेवन से निकाले जाने का भले ही दुख है सैटन को, लेकिन उसके मन में ये मत समझना कोई अफसोस है कि उसने गॉड के खिलाफ विद्रोह किया। उसके मन में कोई अफसोस है? कोई अफसोस नहीं है। उसके मन में कोई मलाल नहीं है कि हम लोग गॉड के खिलाफ लड़े। वो मानता है कि हम लोगों ने जो भी किया सही किया। और एक चीज ध्यान देने वाली है, सैटन कभी भी गॉड का नाम नहीं लेता। सैटन कभी भी गॉड का नाम नहीं लेता। और इसका साथी ये बियल्जेबब, ये भी गॉड का नाम नहीं लेता कभी भी। अब मिल्टन हमें बताते हैं सैटन की बॉडी का टेरिबल साइज, यानी वो कितना बड़ा है। यानी सैटन काया का बड़ा धनी है। एक वेल मछली जो होती है ना, उसके बराबर का आकार है उसके शरीर का। और आग की झील से बाहर निकलकर सैटन ने अपने पंख फैलाए और उड़ गया एक ड्राई लैंड की तरफ, एक बंजर जमीन की तरफ। अब भले ये लोग हेल में रह रहे हैं, लेकिन इन लोगों को हेवन की ग्लोरी बहुत ही अच्छी लगती है। किसी ना किसी तरीके से ये कोशिश करना चाहते हैं कि हम लोग हेवन के अंदर जाएं, क्योंकि इतनी खूबसूरत जगह बनाई थी भगवान ने हेवन, लेकिन जा नहीं सकते ना, पहरेदारी इतनी है, जा नहीं सकते। अब सैटन खुद को दिलासा देता हुआ क्या बोलता है दोस्तों, ध्यान देना। वो बोलता है कि ये तो दिमाग की बात है जी, the mind is its own place, कि दिमाग की बात है, ये तो दिमाग है जो हेवन को हेल और हेल को हेवन बना सकता है। और बेटर है कि हम लोग हेल में हैं, क्योंकि हेवन में नौकर बन के रहने से तो बहुत अच्छा है कि हम लोग हेल में राजा बन के रहें। अब सैटन के पास एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्किल है या एक स्पेशल पावर है, जिसकी मदद से ये कोई भी साइज, कोई भी शेप, कोई भी वेश धारण कर सकता है। यानी अगर ये चाहे तो एक सांप भी बन सकता है और चाहे तो एक मेंढक भी। और अब ये एक और जंग छेड़ने की तैयारी में है गॉड के खिलाफ। ये तैयारी कर रहा है एक जंग छेड़ने की अगेंस्ट गॉड। ये सोचता है कि ये लड़ाई क्या हमें डायरेक्टली लड़नी चाहिए गॉड से या फिर इनडायरेक्टली कोई और तरीके से। तभी इन्हें पता चलता है कि गॉड ने एक नई दुनिया बनाई है जिसमें एडम और ईव रहते हैं। वो दुनिया बनाई है जिसमें हम लोग घुस सकते हैं। हेवन में तो पहरेदारी है, तो एक नई दुनिया बनाई है, वहां पर चलते हैं और वहां पर अपनी जगह तलाशते हैं। उम्मीद करता हूं यहां तक आपको बुक फर्स्ट समझ में आई है दोस्तों। मैं इसको आगे भी बढ़ा सकता हूं अगर आपको इंटरेस्ट आ रहा है तो। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।